सफेद राजहंस यानी बार हेडेड गीज सर्दियों के अंदर हमारे देश में आ जाते हैं। केंद्रीय एशियाई देशों के अंदर जहाँ ऊँची पर्वतीय झीलें हैं, उनके आसपास हजारों की संख्या में यह पक्षी सामूहिक प्रजनन करता है। माउंट एवरेस्ट जितनी ऊंचाई से भी इस पक्षी को उड़ते हुए लोगों ने देखा है, जो पर्वतारोही हैं उन्होंने, मैंने नहीं। हाँ, मैंने पढ़ा ज़रूर है ऐसा। अब प्रकृति का करिश्मा है कि उतनी ऊंचाई से, इतनी ज़्यादा ऊंचाई के ऊपर बिना किसी ऑक्सीजन सिलेंडर के ये पक्षी कैसे उड़ लेता है। ये जो जगह आप देख रहे हैं, यह है Dighal गांव के पास में बारिश का जमा हुआ पानी, जिसके अंदर करीब 1200 के आसपास ये पक्षी आए हुए हैं। अगर मैं मांडोती गांव के पक्षी में मिलाऊं तो करीब करीब इन दोनों जगह के अंदर 2000 के आसपास राजहंस का जमावड़ा बना हुआ है। बीच बीच में रूडी शेल्डक यानी सुरखाब भी आप देख सकते हैं। पीछे हाजी लग लग वुली नेक्ड स्टॉर्क्स भी हैं, तो सारस क्रेन भी हैं और अन्य पक्षी बीच बीच में आपको दिखाई दे जाएंगे। राजहंस करीब करीब पूर्ण रूप से शाकाहारी ही है। अनाज खाता है किसानों का भी खेतों में, घास के बीज खा लेता है, पानी के अंदर उगने वाली जो वनस्पतियाँ उनकी जड़ें भी खा लेता है, पत्तियाँ भी खा लेता है। इसमें लेकिन कभी-कभी क्रस्टासियंस इनवर्टिब्रेट्स भी खा लेता है। इसमें दो पक्षी मरे हुए आपको दिखाई दे रहे हैं, ये भी राजहंस ही हैं। अब ये मरे कैसे समझ में नहीं आता। दुखद पहलू है इनके प्रवास का, थकावट से भी, अत्यधिक सर्दी से भी, ऊपर से गुजरने वाले बिजली के तारों से टकरा करके भी, क्योंकि रात को प्रवास करते हैं ये, टकरा सकते हैं। ऐसी दुर्घटनाएं यदा कदा खेतों में दिखाई दे जाती हैं। और बर्ड फ्लू भी हो सकता है, ये भी हो सकता है कोई विषाक्त बीज, वनस्पतियां या अनाज इन्होंने खा लिया हो। खैर, हमें अपनी भविष्य में आने वाली पीढ़ियों के लिए इनको बचाए रखना बहुत ज़रूरी है। ये बीच में ग्रेला गीज भी हैं और उसके लिए इनके जो हैबिटाट्स हैं, झील इत्यादि, जोहड़ इत्यादि, तालाब इत्यादि, उनको बचाए रखना बहुत ज़रूरी है।